इंसान प्रतिभा, परिश्रम और लगन से किसी एक क्षेत्र में खास मुकाम हासिल करता है, लेकिन अगर कोई इंसान अलग-अलग क्षेत्र में हाथ डाले और उनमें भी अलग-अलग खास मुकाम बनाता चले तो उन्हें हम गुलज़ार ही कहेंगे। अगर आप गुलज़ार के काम का दायरा देखें तो ये यकीन नहीं होता कि एक ऐसा शख्स है जो इतनी सारी विधाओं में लगातार काम कर रहा है, बिना थके, बिना खुद को दोहराए, काम भी ऐसा कि कहीं कोई झोल नहीं, ऐसा काम ही होता है, लेकिन गुलज़ार इसमें कभी चूके नहीं। नमस्कार, मेरा नाम है लता सिंह और आप देख रहे हैं Reporter Ji। 18 अगस्त को गुलज़ार का नवासीवां जन्मदिन था। इस उम्र में भी वो सक्रिय हैं और लगभग छह दशक के लंबे अंतराल में बदलते दौर और युवा पीढ़ी की उमंग दोनों को गुलज़ार ठीक-ठाक नाप रहे हैं। जिस bollywood में हर शुक्रवार को सितारे डूबते चढ़ते हों, वहां छह दशक तक घुटने जमाए रखना कोई हंसी खेल तो नहीं होगा। ये मौजूदगी कोई कामयाबी के शिखर बनाने भर की नहीं है, बल्कि अपने आसपास की दुनिया से कुछ महसूस करके उसे गुलज़ार टाइप बना देने की है। इसलिए तो गुलज़ार हम सबके महबूब हैं। उनके ही शब्दों में कहें तो नवासी साल का महबूब। ऐसा महबूब गुलज़ार एक दिन में नहीं बने। जीवन के थपेड़ों ने उनमें वो संजीदापन भरा जिसके चलते पाकिस्तान के दीना झेलम में जन्मे संपूर्ण सिंह कालरा को एक ऐसे फनकार में तब्दील कर दिया जो तर्क और कल्पना की कसौटी पर शब्दों और दृश्यों का ऐसा तिलिस्म बुनता है जिसमें आप डूब जाना चाहते हैं। जब वो गाना लिखने बैठते हैं तो पहला ही गाना लिखते हैं, मोरा गोरा अंग ले लो मोहि शाम रंग दे दो। जिस bollywood की दुनिया में गोरे रंग की चमक दमक कुछ ज्यादा ही हो, वहां पहले ही गाने में शाम रंग की चाहत। वाकई स्क्रीन प्ले लिखते हैं तो आनंद जैसी फिल्म जिसका नायक हंसते हंसते पल पल करीब आती मौत के लिए तैयार नजर आता है। फिल्म बनाते हैं तो आंधी और मौसम की शक्ल में सामने आते हैं, जहां संवेदनाओं का ज्वार अपने चरम पर नजर आता है। वहीं टीवी सीरियल की बात होती है तो मिर्जा गालिब का शाहकार सामने आता है। मिर्जा गालिब टीवी धारावाहिक की हैसियत कुछ वैसी ही है जैसे बड़े पर्दे पर मुगले आजम की मान लीजिए। बच्चों के लिए लिखा तो जंगल जंगल बात चली है, पता चला है चड्डी पहन के फूल खिला है। गुलज़ार चाहत था कि सवाल पूछा ना जाए। 18 अप्रैल 2023 छोड़ आए हम वो गलियां। इन सबके बीच वक्त निकाल कर शायरी, कविताएं और किस्सा गोई में गुलज़ार अपनी चमक बिखेरते रहे। अपने आप में ये चमत्कार ही है कि अपनी तमाम रचनात्मकता का इस्तेमाल गुलज़ार एक माध्यम से दूसरे माध्यम में बखूबी कर लेते हैं। इन सबके बीच अगर आप उन्हें कहीं भी किसी भी टॉपिक पर बोलने के लिए कह दें तो वो घंटों बिना किसी तैयारी के बोल सकते हैं, वो भी इस अंदाज में कि हजारों सीटों वाले थिएटर हॉल में सन्नाटा छा जाता है। हिंदी और उर्दू की चाशनी में घुली उनकी जुबान और उनके रेफरेंसेस, बीच-बीच में रह रहकर गूंजने वाली तालियां। गुलज़ार के इस सफ़र की शुरुआत तब हुई जब उन्नीस सौ सैंतालीस के बंटवारे के बाद उनका परिवार भारत आ गया और पिता घर परिवार को चलाने के लिए छोटा-मोटा कारोबारी काम करने लगे थे। गुलज़ार बंटवारे के दौर की हिंसा को सालों तक नहीं भूल पाए। तब वो ग्यारह बारह साल के थे।
अपनी आंखों के सामने उन्होंने सैकड़ों लोगों का कत्ल होते देखा था, लाखों लोगों को रातों रात उजड़ते भी। कच्ची उम्र के जख्म जिंदगी भर नहीं जाते। गुलज़ार के अंदर भी ये पूरा हादसा किसी खतरनाक मंजर की तरह उबलता रहता, सुलगता रहता है। तभी तो गुलज़ार लिखते हैं, आंखों को वीज़ा नहीं लगता, सपनों की सरहद होती नहीं, बंद आंखों से रोज मैं सरहद पार चला जाता हूँ। माचिस फिल्म बनाते हैं तो उनका दर्द कुछ यूं झलकता है, छोड़ आए हम वो गलियां, छोड़ आए हम वो गलियां, जहां तेरे पैरों के कमल गिरा करते थे, हंसे तो दो गालों पे भंवर पड़ा करते थे, तेरी कमर के बल पे नदी मुड़ा करती थी, हंसी तेरी सुन सुन के फसल पका करती थी। लेकिन गुलज़ार इसी दर्द से सिमटे भर नहीं रहे। वो कहते हैं कि वक्त के साथ समझ में आया कि कम कहने में ज्यादा तास्सुर है, ज्यादा कहने से अर्थ डाइल्यूट हो जाते हैं। इसलिए यही गुलज़ार जब मस्ती के मूड में आते हैं तो बखूबी लिख डालते हैं, गोली मार भेजे में भेजा साला शोर करता है। यही गुलज़ार जब प्रेम कविता लिखते हैं तो तुम्हारे गम की डाली उठाकर जुबां पर रख ली है देखो मैंने, वो कतरा कतरा पिघल रही है, मैं कतरा कतरा ही जी रहा हूँ। बहरहाल बचपन से गुलज़ार को कविताएं लिखने का शौक था। गुलज़ार के पिता का मानना था कि कविता लिखने या फिर कहानी लिखकर आजीविका नहीं चल सकती थी, लिहाजा वो गुलज़ार के लिए अपने नाते रिश्तेदारों से कहा करते थे कि ये भाइयों से उधार मांगेगा और गुरुद्वारा के लंगर में खाना खाएगा। 1950 में गुलज़ार अपने भाई के काम में हाथ बटाने के लिए मुंबई आए। तब उन्होंने सोचा भी नहीं था कि एक दिन वो फिल्मी दुनिया में काम करना शुरू करेंगे। शुरू में एक मोटर गैराज में उन्होंने काम किया, लेकिन धीरे-धीरे उनका रुझान फिल्मी दुनिया की तरफ बढ़ने लगा। उन दिनों के फिल्मी गीतकारों में से एक राजेंद्र कृष्णा के घर पर किराएदार की हैसियत से गुलज़ार रहे। गुलज़ार वामपंथी रुझान के चलते शैलेंद्र जैसे गीतकारों के संपर्क में आए। बाद में बिमल रॉय के सहायक के तौर पर काम करने लगे थे, लेकिन लेखन की शुरुआत वहां नहीं हो पाई। शैलेंद्र ने ही उन्हें सबसे पहले बिमल रॉय की फिल्म में गाने लिखने के लिए प्रेरित किया और गुलज़ार का नाम बिमल रॉय के सहयोगी देबू सेन को सुझाया। इस तरह उन्नीस में बांदनी फिल्म के मोरा गोरा अंग ले लो मोहे श्याम रंग दे दो गीत से गुलज़ार ने बताया कि यहाँ लंबे समय तक टिकने वाले हैं। बिमल रॉय के निधन के बाद गुलज़ार ऋषिकेश मुखर्जी के सहायक बने। ऋषिकेश मुखर्जी की फिल्मों के स्क्रीन प्ले और गीत ने गुलज़ार को बेहद कामयाब बनाया। इसमें आशीर्वाद, आनंद और गुड्डी जैसी बेहतरीन फिल्में शामिल हैं। आनंद के लिए गुलज़ार को पहली बार फिल्म फेयर पुरस्कार मिला था, लेकिन वो इतने नर्वस थे कि वो इसे लेने स्टेज पर नहीं गए। हालांकि बाद में उन्हें ये अवार्ड लेने के लिए 19 बार स्टेज पर चढ़ना पड़ा। कह सकते हैं कि गुलज़ार को पहले सम्मान के बाद तो अवार्ड लेने की आदत सी पड़ गई, क्योंकि उनका काम अवार्ड समारोह में पदक जीतने लायक ही होता था। ऋषिकेश मुखर्जी के सहायक के बाद गुलज़ार बतौर निर्देशक भी काफी कामयाब हुए। उनकी फिल्मों में मेरे अपने, परिचय, कोशिश, अचानक, माचिस और आंधी जैसी लीक से हटकर बनी फिल्में शामिल रही।
माचिस के बाद गुलज़ार ने फिल्म निर्देशन को अलविदा कह दिया, गीत लिखने लगे तो कुछ ही सालों में स्लम डॉग मिलियनेयर के लिए ऑस्कर जीत लिया। बीड़ी जलैले से लेकर दिल तो बच्चा है जी ने गुलज़ार कुछ ज्यादा ही प्रयोग करते हुए नजर आए और इनमें खासे कामयाब भी रहे। गुलज़ार उम्र के आखिरी पड़ाव में हैं तो इन दिनों अपनी तबीयत का काम कर रहे हैं, कविताएं लिख रहे हैं, रविंद्रनाथ टैगोर की कविताओं का अनुवाद कर रहे हैं। चार दशक पहले अपनी बेटी बोस्की यानी meghna के लिए बोस्की का पंचतंत्र लिखा था और तो और इसके बाद अपने नाती समय के लिए नए सिरे से पंचतंत्र लिखा। गुलज़ार के पूरे जीवन में ये साफ नजर आता है कि समय के साथ वो खुद को बदलते रहे। उनका फोकस कभी डगमगाता नहीं दिखा, वो भी तब जब उनके अपने जीवन में आंधी आ गई थी। दरअसल आज से यही कोई 50 साल पहले 18 अप्रैल 1973 को गुलज़ार और राखी ने आपस में प्रेम विवाह किया था। इस शादी में उस वक्त की भारतीय सिनेमाई दुनिया के तमाम दिग्गज शरीक हुए थे। गुलज़ार की बेटी और फिल्मकार meghna gulzar ने अपने पिता के जीवन पर किताब लिखी है, बिकॉज ही इज. इसमें meghna ने बताया कि किस तरह से सुनील दत्त राखी के भाई बने थे और एस डी बर्मन और जीपी सिप्पी परिवार की देखरेख में ये शादी संपन्न हुई थी। meghna ने मां राखी और पिता गुलज़ार दोनों की 1968 में हुई पहली मुलाकात से लेकर अलग होने तक का विवरण लिखा है। दिलचस्प बात यह है कि पांच साल की कोर्टशिप के बाद हुई शादी महज एक ही साल चल पाई और 1974 में राखी और गुलज़ार दोनों की राहें अलग हो गई। लेकिन इसके बाद के उनचास सालों में दोनों ने एक दूसरे का ऐसा साथ निभाया है कि पता ही नहीं चलता है कि दोनों अलग-अलग रह रहे हैं। तो ये थी गुलज़ार के जीवन से जुड़ी कुछ ऐसी कहानियां और किस्से जिन्हें हम आपके लिए संजो कर लेकर आए थे। आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी तमाम और दिलचस्प कहानी और किस्सों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.